आजकल समाज में एक भ्रांति सी चल पड़ी है। वह भ्रांति है चितवनी से सबको दूर करने की। पूरे कार्यक्रम में जो भी प्रवचन होंगे इस विषय पर केंद्रित करके होंगे कि चितवनी की आवश्यकता क्या है। सामान्य रूप से ये कहा जाता है कि परमधाम की वाणी अवतरित हो गई है, वाणी का मंथन कीजिए, बस लक्ष्य पूरा हो जाएगा। मैं एक सीधी सादी भाषा में इस बात को बताना चाहता हूँ। अभी थोड़ी देर के पश्चात आप भोजन करेंगे, आपको भोजन की थाली में केवल रोटी रख दिया जाए और कहा जाएगा कि सब्जी शाम को मिलेगी तो आपको कैसा लगेगा? और शाम को कह दिया जाए कि केवल दाल मिलेगी, रोटी नहीं मिलेगी, चावल नहीं मिलेगा, तो आपको कैसा लगेगा? रोटी की अपनी महत्ता है, सब्जी की अलग महत्ता है, दाल की अपनी महत्ता है। सबको मिलाएंगे तो भोजन का लक्ष्य पूरा होगा। उसी तरह से ज्ञान की अपनी उपयोगिता है। ज्ञान सत्य को दर्शाता है। यदि ज्ञान को आत्मसात नहीं करेंगे तो आप मोह सागर में भटक जाएंगे। ज्ञान ही बताता है आप कौन हैं, कहाँ से आए हैं, शरीर और संसार को छोड़ने के पश्चात जाना कहाँ है, आपकी आत्मा का अनादि प्रीतम कौन है। लेकिन केवल इसी को आपने पढ़ लिया, अपनी बुद्धि के सहारे, अपने मस्तिष्क के माध्यम से हृदय में बसा लिया कि बस हम परम धाम से आए हैं, हमारी आत्मा का स्वरूप यह है, संसार नश्वर है, केवल कहते रहे तो क्या आपको वास्तविक लक्ष्य की प्राप्ति हो जाएगी? दूसरी तरफ यदि आप केवल आंख मूंद कर केवल ध्यान ही करते रहें, वाणी को किनारे कर दें, ज्ञान को बिल्कुल अपने हृदय में जगह न दें, तो क्या परिणाम क्या होगा? सारे समाज में अंधकार तब भी फैल जाएगा। जैसे आपके दो पैर हैं, दाएं पैर को काट दीजिए तो भी आप लंगड़े कहलाएंगे, बाएं पैर को काट दीजिए तो भी आप लंगड़े कहलाएंगे, चल नहीं सकते। वैसे ही जैसे एक पक्षी दोनों पंखों से उड़ान भरता है, हमारे, हमारी आत्मा रूपी पंछी के लिए आवश्यक है कि उसके दोनों पंख कार्य करें, ज्ञान का पंख और प्रेम का पंख। प्रेम का पंख उसको प्रीतम का दीदार कराएगा, हमारी आत्मा के चक्षुओं को खोलकर परम धाम के पच्चीस पक्षों में घुमाएगा, प्रकृति से परे ले जाएगा। और जो ज्ञान का पंख है ये कहेगा कि तुम माया में जागृत होने के लिए आए हो, सोने के लिए नहीं। जागृति कोई नई बात नहीं है।
ऋषि मुनियों ने प्रारंभ से ही प्रयास किया है। जानते हैं, कठोपनिषद में एक बहुत बड़ा वाक्य कहा जाता है और इस वाक्य को विवेकानंद ने अपने प्रवचन में अमेरिका में उद्धृत किया था। उत्तिष्ठत जागृत प्राप्य वरान्य बोधयत क्षुरस्य धारा निस्ता दुर्त्या दुर्गम पता तत्कवियो वेदंति। उठो, जगो। उत्तिष्ठत कब कहा जाता है? जब व्यक्ति निद्रा में सो रहा है। ज्ञान चक्षुओं को खोलकर सत्य को जानो और प्रेम के चक्षुओं को खोलकर प्रेम की रसधारा से उस सत्य को प्राप्त कर लो, ताकि उस परम सत्य में और तुम में किसी तरह का भेद न रह जाए। सामवेद में एक मंत्र आता है कई बार, उसका अंश मैं बता रहा हूं, सखा सखिभ्य इड्य। सखिभ्य इड्य, आत्माओं के द्वारा जो सबकी आत्मा का प्रियतम है, इड्य स्तुत किया जाता है। बताइए, चाहे क्या सखा और सखी में कोई भेद होता है? दोनों एक स्वरूप होते हैं। ध्यान का जो परम लक्ष्य है, हमें अपने स्वरूप का को दिखा देना कि हम कैसे हैं, और ज्ञान का उद्देश्य है हमें निज स्वरूप को बता देना, प्रियतम के स्वरूप को बता देना और संसार के विषय में भी बता देना। शब्द ज्ञान जो केवल बुद्धि के द्वारा ग्रहण किया जाता है, उसी को ही हम अंतिम लक्ष्य मान लेंगे तो क्या होगा? हम बुद्धिवादी केवल बने रह जाएंगे, हमारा हृदय शुष्क हो जाएगा और उस शुष्क हृदय में प्रीतम के चरण कमल कब पड़ेंगे? ध्यान क्या कराता है? ध्यान शरीर से परे होकर, बुद्धि से परे होकर, जीव से परे होकर हमारी आत्मा के चक्षुओं को खोल करके कहता है कि देखो, तुम्हारा निज स्वरूप ये है और तुम्हारा प्राण वल्लभ ये है और ये मोह का सागर यह है। चाहे आप कितने भी ग्रंथ पढ़ लीजिए, यदि आप ध्यान की प्रवृत्ति से बचेंगे तो संसार आपको दबोच लेगा। आप देखेंगे विद्वानों के बीच में प्राय वैमनस्य रहता है। क्यों? क्योंकि उनकी बुद्धि दौड़ रही होती है। ऋषियों में कभी द्वेष नहीं होता, परमहंसों में कभी बैर भाव पैदा नहीं होता। क्यों? क्योंकि उनके आत्मचक्षु खुले रहते हैं, वे आत्मचक्षु से परम सत्य को देख रहे होते हैं। लेकिन बुद्धिवादी जब तर्क का प्रयोग करता है, तर्क के साथ कुतर्क का प्रयोग करता है। तर्क तो ठीक है, सत्य को जानने के लिए निष्पक्ष बुद्धि का प्रयोग तर्क है, और पक्षपातपूर्ण ढंग से जानते हुए भी उसको हम गलत साबित करने का प्रयास करते हैं या मिथ्या बात को सत्य साधने का प्रयास करते हैं तो उसको कहते हैं कुतर्क। बुद्धिवादी अप, अपने को ज्ञानवान मानता है। जानते हैं ज्ञानी उसको किसको सच्चा ज्ञानी कहते हैं? जिसे उसने सत्य को देखा है। उसको सच्चा ज्ञानी नहीं मानते हैं जो केवल पुस्तकों में लिखे हुए शब्दों को पढ़ लिया है। पढ़ तो कोई भी लेगा, शराबी कबाबी भी पढ़ लेगा। हमारे विद्यार्थी जीवन में जो हमारे प्रिंसिपल साहब थे कॉलेज के, पढ़ाई अंग्रेज क्लास लेते थे अंग्रेजी की और जानते हैं उसमें Veda की व्याख्या करना शुरू कर देते थे, लेकिन शराब उनसे कभी छूटी नहीं। रात को शराब भी पीनी है और अंग्रेजी की कक्षा में Veda पर प्रवचन भी देना है। बताइए क्यों? क्योंकि तृष्णा उनका पीछा कर रही है, उन्होंने अपने को नहीं जाना। वो ये मानते हैं कि मैं बहुत धनवान हूँ, बुद्धिमान हूँ, प्रिंसिपल हूँ, दर्शन शास्त्र पढ़ लिए, Veda पढ़ लिए, सब कुछ है, लेकिन स्वयं को नहीं जानते हैं। यह तत्ना Veda की मृचा करिष्यत, Veda ने स्पष्ट रूप से कह दिया यदि उस परमात्मा को नहीं जाने तो केवल पढ़ करके क्या करोगे। सुंदर साथ में एक बहुत बड़ी भ्रांति कर गई है कि हम वाणी का केवल मंथन करें। वाणी का मंथन अनिवार्य है, इसके बिना काम नहीं चलेगा। चितवनी वाला वर्ग कहता है कि नहीं, हमें पढ़ने से मतलब नहीं है, हमें तो केवल ध्यान करना है, इससे भी काम नहीं चलेगा, क्योंकि आपका एक पैर कट जाएगा। दो पैरों से ही चलेंगे। न चितवनी छोड़ने पर कल्याण है, न वाणी का चिंतन छोड़ने पर कल्याण है। कल्याण है तब जब वाणी का चिंतन निरंतर बना रहे। आप ये सोचिए, आपका कितना बड़ा सौभाग्य है कि आपको परम धाम की वाणी मिली है। आज सारा संसार विश्वयुद्ध की तरफ बढ़ रहा है, कभी भी कुछ भी हो सकता है। क्यों? मुस्लिम कहेगा केवल मेरा ज्ञान ही सत्य है, क्रिश्चियन कहेगा मेरा ज्ञान सत्य है, Hindu कहेगा केवल मेरा ज्ञान सत्य है। Hindu में तो हजार संप्रदाय हैं, सभी कहेंगे कि केवल हम सच्चे हैं और शेष सारे झूठे हैं। आप वाणी के प्रकाश में उस चौराहे पर खड़े हो जाते हैं जिसमें आप दिव्य चक्षुओं से देख सकते हैं कि Veda क्या कह रहे हैं, उपनिषद क्या कह रहे हैं, संत वाणी क्या कह रही है, कुरान की शिक्षा क्या है और बाइबल की शिक्षा क्या है। कुरान की आयतों का उल्टा अर्थ करके ही तो सारे संसार में आतंकवाद मचाया जा रहा है। कुरान की आयत कुछ कहती है, जैसे कुरान की कुछ आयतों का अर्थ है जिसका जिहादी विचारधारा वाले जो वहाबी कहलाते हैं ये अर्थ करते हैं जो गैर मुस्लिम हैं उनको मारो। आयत में कहीं गैर मुस्लिम नहीं लिखा है। काफिर किसको कहते हैं? जो एक परब्रह्म को न माने। जिस समय मोहम्मद साहब अवतरित हुए थे उस समय अरब में तो सभी यहूदी थे, यहूदी ही मुसलमान बने, यहूदी क्रिश्चियन बने।
जो इस्लाम को न माने, इस्लाम का अर्थ क्या होता है? शांति। और इस्लाम के नाम पर ही तो आतंक मचाया जा रहा है। आयत में गैर मुस्लिम शब्द न होते हुए भी उसका अर्थ कर दिया गया कि जो भी गैर मुस्लिम है, गैर मुस्लिम में तो Hindu आएंगे, बौद्ध आएंगे, जैन आएंगे, क्रिश्चियन आएंगे, जो मुसलमान के अतिरिक्त जितने हैं सभी आ जाएंगे। उनको मारने के लिए अल्लाह ताला क्यों कहेगा? जब कहते हैं कि रब्बिल आलमीन, तो जो सबका परमात्मा है दूसरे मत वालों को मारने के लिए क्यों कहेगा? लेकिन मनुष्य में जब तमोगुण आ जाता है तो आयत का उल्टा अर्थ कर दिया जाता है। वो प्रसंग है अरब का, और उसको कहाँ घटाते हैं? भारत में। भारत में तो उस समय मोहम्मद साहब नहीं थे, अरब में अवतरित हुए थे, और वहाँ जो युद्ध हो रहे थे, जो लोग मोहम्मद साहब और उनके अनुयायियों को मारना चाहते थे, उनके संबंध में कहा गया कि उनसे युद्ध करो। अब उस आयत को हम भारत में कहते हैं कि, कि भारत में Hindu रहते हैं, इन सबको मारो क्योंकि ये इस कुरान, ये कलमा नहीं पढ़ते, नमाज ये नहीं रखते, रोजा नहीं रखते, तो ये आयत का वास्तविक अर्थ नहीं है। जब हमारे आत्मिक चक्षु खुल जाएंगे तो हम सारे संसार को एक आत्मिक दृष्टि से देखेंगे। इसलिए Veda ने क्या कहा? मित्र से चक्षुषा अहम सर्वाणि भूतानि समीक्षे। मैं मित्र की दृष्टि से संसार के सारे प्राणियों को देखूं। परमात्मा को भी क्या कहा गया? ये साम इंद्रो युवा सखा, जो परमात्मा सबका मित्र है और उसी मित्र, उसी प्रेम की दृष्टि से हम परमात्मा को देखें, उसी प्रेम की दृष्टि से हम संसार के प्राणियों को देखें। लेकिन यह दृष्टि कब आएगी? जब हमारे अंदर वो आत्मिक दृष्टि खुल जाएगी। बुद्ध की कुछ खुली, महावीर स्वामी की खुली। बुद्ध के लिए चंडाल में और ब्राह्मण में कोई भेद नहीं था। एक विद्वान जो ध्यान नहीं करता है, कितना भी पढ़ेगा तो भेदभाव से रहित नहीं हो सकता। अमीर और गरीब का भेद उसके अंदर बनेगा, ब्राह्मण और चंडाल का भेद उसके अंदर बनेगा, काले और गोरे का भेद उसके अंदर बनेगा। जब महावीर स्वामी संन्यास लेने जा रहे थे तो उनके मार्ग में एक चंडाल आ रहा था। सब लोग उसको भगाने लगे, भगाओ भगाओ। महावीर स्वामी गए, कहे कि नहीं, इसको भगाओ नहीं। उस चंडाल को उन्होंने गले लगा लिया। आप देखिए, अभी उनको ज्ञान प्राप्त नहीं हुआ है, हृदय इतना निर्मल है कि उस चंडाल को उन्होंने गले लगा लिया, जिस चंडाल को कोई उस मार्ग पर चलने देने के लिए राजी नहीं था। मेरे कहने का इससे क्या है? यदि हम अपनी आत्मा को जागृत करना चाहते हैं तो हमें अपनी आत्मदृष्टि खोलनी पड़ेगी। Tartam-Vani में जो ज्ञान का प्रकाश है, उस ज्ञान के प्रकाश में अपने को डुबोना पड़ेगा। लेकिन वो अंतिम लक्ष्य नहीं है, जैसे कि हमारे समाज में प्रचलित हो गया है, केवल वाणी पढ़ लो। पहले तो ये भी नहीं था। पहले जानते हैं क्या कहा जाता था? केवल पांच चौपाई पढ़ लो, पांच बार तारतम का पाठ कर लो, चरणामृत प्रसाद ले लो और मंदिर की एक या दो या पांच बार परिक्रमा कर लो, बस भक्ति हो गई। ये भक्ति तो नवधा भक्ति बहुत पहले से चली आ रही थी।
जब माला पर जब की बात आती है तो मुझे बहुत हंसी आती है। पूरा संत साहित्य पढ़ जाइए, रसखान ने कहीं माला पकड़ी है? जो रसखान कहते हैं कि मानुष हो तो वही रसखान बसो ब्रज गोकुल गांव के ग्वारन, जो खग हो तो बसेर करो मील कालिंद कुल कदम के डारन, पान हो तो वहीं गिर को धरोकर छत्र पुरंदर धारण। आप बताइए, इतने भाव विह्वल हैं रसखान, हैं मुसलमान, कृष्ण के प्रेम में पागल है, उन्होंने माला नहीं पकड़ी। आप लोगों ने राधा सीरियल देखा, कृष्ण के मथुरा चले जाने के बाद राधा ने माला पकड़ ली है? किसी गोपी ने कभी माला पकड़ी है? तो आप परम धाम की परमात्मा है, आप क्यों माला लेकर बैठ जाते हैं? हाथ में माला फिरता रहे, मन कहीं और फिरता रहे, इस दिखावे की भक्ति से क्या फायदा? और आज सारा संसार जहां ध्यान की तरफ बढ़ रहा है, हमारे समाज में प्रचारित किया जाता है कि चितवनी करने की कोई जरूरत नहीं है, चितवनी करोगे राज्य आ जाएंगे तो तुम तो मर जाओगे। जब एक सूरज की तरफ आंख उठाकर नहीं देख सकते तो अनंत सूर्यों के समान प्रकाशमान राज्य को कैसे देख सकते हो? इन आंखों से वो नहीं दिखता है। पहली बात तो देखिए, जिसका नाम लेने से मृत्यु से पार हुआ जाता है, Veda ने कह दिया कि उसको जानोगे, उसको देखोगे, तमे विदित्वात् मृत्युम एत, उसको जाने बिना मृत्यु से परे होने का कोई मार्ग नहीं है। और वो मृत्यु से पार कराने वाला साक्षात सामने आ जाए तो मरेंगे कैसे? कहीं ग्रंथ में नहीं लिखा है कि परमात्मा के दर्शन हुए तो मृत्यु हो गई है। एक सुंदर साथ एक बहन है, कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ी हुई, बहुत ऊंची शिक्षा उसको मिली है। उसका विवाह भी बहुत अच्छे पद पर नियुक्त एक कर्नल से शायद हुआ था या मेजर होगा। जब मैं चोपड़ा जी में था वो आई, पहले से परिचय था। पूछा कि मैंने पूछा कि तुम चितवनी करती हो? बोले कि स्वामी जी यदि मैं चितवनी करूंगी तो मैं मर जाऊंगी। <laughs> मैंने कहा कि तुम्हें मरने की कोई आवश्यकता नहीं पड़ेगी, मृत्यु को मेरे पास भेज देना, लेकिन मेरे कहने पर तुम चितवनी प्रारंभ करो। बताइए, देवचंद जी के सामने राज्य आते हैं, क्या देवचंद जी मर गए? देवचंद जी जब चर्चा करते हैं तो सब सुंदर साथ को प्रत्यक्ष दर्शन होता है, क्या कोई सुंदर साथ मरा? मीराज को हफ्से में दर्शन होते हैं, क्या मीराज की मृत्यु हो गई?
राज्य के आने पर तो मृत्यु भी आनी होगी तो टल जाएगी, मृत्यु दर्शन से कभी मृत्यु नहीं होती। बात कहाँ की कही जाती है और उसको तोड़ मरोड़ कर प्रस्तुत किया जाता है। श्रृंगार में एक चौपाई आती है, सत्य की छाया जीव पर पड़े तो वो मुरझा जाता है। कहने का से क्या है? संसार के जो मोह सागर के प्राणी हैं वो परम धाम को देख नहीं पाते क्योंकि उनके अंदर विरह नहीं होता, समर्पण नहीं होता, प्रेम नहीं हो पाता, इसलिए उनके लिए नकारा गया है। लेकिन परम धाम की ब्रह्मात्मा जो उन्हीं की अंग रूप है, किरण सूर्य को क्यों नहीं देख पाएगी? क्योंकि वो तो उन्हीं का अंग रूप है। छाया सूर्य न देखी, छाया और सूर्य में मेल नहीं हो सकता। जहां धूप होगी वहां छाया नहीं होगी, जहां छाया होगी वहां धूप नहीं होगी। लेकिन याद रखिए, धूप प्रत्यक्ष छाया पर नहीं पड़ेगी, लेकिन धूप का तेज तो जरूर पड़ेगा। और Tartam-Vani के प्रकाश में माया का जीव भी यदि बल करके खड़ा हो जाता है, ब्रह्मसृष्टि की तरह अटूट विश्वास, अटूट समर्पण, अटूट श्रद्धा, अटूट प्रेम, अटूट पुरुषार्थ लेकर चल देता है, तो राज्य को देखने का अधिकार उसको भी प्राप्त हो जाता है। इसलिए ये सोचने का प्रसंग नहीं है कि हम ब्रह्मसृष्टि नहीं है, हम तो जीव हैं, हमारे लिए बस सेवा पूजा नियत की हुई है। सेवा पूजा किसके लिए? छोटे बच्चों के लिए, जो चितवनी नहीं कर सकते, जो शांति से बैठ नहीं पाते, उनके लिए है कि पांच बार तारतम का पाठ कर लिया, चलो भोग लगा लिया, राज्य को समर्पित कर दिया, भाव बने इसके लिए। लेकिन जो पंद्रह वर्ष से ऊपर के हो गए हैं उनके लिए तो चितवनी अनिवार्य है। मैं देखता हूँ सत्तर सत्तर साल के हो जाते हैं, खूब ग्रंथों का भी ज्ञान होते हैं, कोई साठ साल का, कोई सत्तर साल का, यहाँ तक कि पचहत्तर अस्सी साल के भी हो जाते हैं, चितवनी जीवन में कभी नहीं करते। मैं समाज के बड़े बड़े विद्वानों की बात करता हूँ जो बड़े बड़े पदों पर बैठे हैं, समाज उनके चरण छूता है, वो भी चितवनी नहीं करते। मैंने देखा है उनको भी तारतम का पाठ करते हुए देखा है और भय के मारे मत्था टेकते समय कांपते हुए देखा है, कान पकड़ते देखा है। उस समय मुझे मन ही मन बहुत हंसी आती है रही है, लेकिन मर्यादा के कारण मैं अपनी हंसी को छिपा गया हूँ कि ये समाज की दुर्व्यवस्था है। जब अमेरिका में हर ऑफिस में आपको कमरा मिलेगा जहां एक कर्मचारी जाकर ध्यान कर सकता है। अमेरिका के लोग जो प्रातःकाल जलपान करेंगे उसमें भी गाय का मांस और बियर, दोपहर को भोजन करते हैं उसमें भी गाय का मांस, और रात को भी बियर पीकर ही सोएंगे, गाय का मांस खाकर ही सोएंगे। वो ध्यान की राह पर चल रहे हैं। और आजकल कोरोना वायरस का चारों तरफ आतंक मचा हुआ, जानते हैं चाइना वालों का भोजन क्या है? वो कच्चा मेढक ऐसे ही चबा जाएंगे। जिस कॉकरोच से आप घबराते हैं उस कॉकरोच का सूप वो पीते हैं, दीमक वो खाते हैं, चमगादड़ का सूप उनको बहुत प्रिय है।
उस चमगादड़ के सूप से कितने वायरस फैल रहे हैं आप देख रहे हैं। वो चाइना वाले वो भी ध्यान करने बैठ रहे हैं, और जो परम धाम के ब्रह्ममुनि हैं उनको उपदेश दिया जा रहा है कि चितवनी नहीं करना। यदि वो चितवनी नहीं करेंगे तो माया के जीव करेंगे क्या? माया के जीव तो करने लगे हैं। सुंदर साथ में 40 लाख की संख्या में मैं समझता हूँ 35 लाख से भी ज़्यादा सुंदर साथ चितवनी से कोसों दूर हैं। उन बेचारों को मालूम ही नहीं है कि चितवनी कैसे करनी चाहिए। गले में केवल तुलसी की लकड़ी डाल लेने से आत्मा कभी न जगी है। जब तक हमारा हृदय शांत नहीं होगा, हम ध्यान की महत्ता नहीं समझेंगे, तब तक हमारा कोई भी कल्याण होने वाला नहीं है। मैं एक सभी पंथों के लिए एक सामान्य सी बात करता हूं कि क्या संसार के लोग जानते हैं कि हम कौन हैं? इधर भाई लोग बैठे हैं, इधर बहनें बैठी हैं। आकृति से कोई भाई है, आकृति से कोई बहन है। जो जीव का चैतन्य सबका एक जैसा है। यह जीव चेतन न जाने कितनी बार पशु पक्षी बनाए, कितनी बार कीड़े मकोड़े बनाए, कितनी बार पेड़ बनाए, कितनी बार स्त्री बनाए, कितनी बार पुरुष बनाए, वो बाहर के शरीर को देखता है और उसी शरीर के अनुसार व्यवहार करने लगता है। क्योंकि जो चैतन्य जीव है वो कुटस्थ है अपने में, उसका अंतःकरण उसके साथ जुड़ा हुआ है। चित्त में जैसी वासना है उस वासना के कारण उसका अंतःकरण प्रभावित हो रहा है और इंद्रियों के माध्यम से देखकर मन के द्वारा वो विषयों की तरफ भागता है। जैसे मैं एक सच्ची घटना बताता हूँ। गंगटोक में था एक पड़ोसिन, जिस सुंदर साथ के यहाँ ठहरा था, पड़ोसिन आई महिला। मैंने उसे कहा कि देखो तुम मछली खाना छोड़ दो। उसने कहा कि मैं बहुत प्रयास करती हूँ, लेकिन जब पड़ोस में मछली बन रही होती है, मछली की सुगंध मेरे पास आती है तो मैं रोक नहीं पाती। आप सोचिए, जो मछली न खाए उसको मछली की दुर्गंध आ जाए तो लगेगा कि उल्टी हो जाएगी, और जो मछली खाने का अभ्यस्त है वो मछली के पकाने की सुगंध पाकर इतनी पागल हो जाती है कि उसके बिना रह नहीं सकती। इसका कारण क्या है? उसके चित्त में मछली का मांस खाने की वासना है, वह वासना उसको प्रेरित कर रही है। खाता कौन है? शरीर, मुख के माध्यम से, मुख कर्मेंद्रिय है। सुख किसको मिल रहा है? अंतःकरण को। जीव को सुख नहीं मिल रहा है। जीव तो दृष्टा भाव से देख रहा है। जीव अंतःकरण को सुख सुख और दुख का भोग करते हुए देखता है। भोग कौन करता है? मुक्ता जीव, क्योंकि सबका स्वामी है। लेकिन जीव कुटस्थ होने के कारण स्वतः भोग नहीं करता।
अंतःकरण इंद्रियों के माध्यम से वो भोग में लिप्त होता है और जीव अंतःकरण के माध्यम से सुख और दुख को दृष्टा भाव से अनुभव करता भोग करता है। लेकिन जब ज्ञान चक्षु खुल जाते हैं तो लगता है कि ये मेरा लक्ष्य नहीं है। जैसे मछली का मांस खाया किसी ने, वो तृष्णा बनी, जीव ने तो नहीं खाया, लेकिन मरा हुआ व्यक्ति भी भोजन नहीं करेगा। जीव है तभी अंतःकरण कार्य करेगा, जीव है तो इंद्रियाँ अंतःकरण जुड़े रहेंगे। मुख एक साधन है, इंद्रियाँ साधन है, अंतःकरण एक साधन है, और जीव को बस पता चल रहा है स्वाद कैसा है। जैसे कोई व्यक्ति स्वाद को जीत लिया है तो उसके ऊपर किसी स्वाद का प्रभाव नहीं पड़ता। मैं एक घटना बताता हूँ कि इंद्रियाँ कितनी प्रबल होती है। एक महात्मा जी थे, जंगल में रहते थे। ये अमृतसर की घटना है। स्वामी योगेश्वरानंद जी उस बाजार में जा रहे थे। वो उन्होंने क्या किया कि देखा कि एक महात्मा जी को एक हलवाई जो मिठाई बनाते हैं, को लकड़ी वो होता है कलछा, उसी से मार रहा है। उस महात्मा जी का परिचय योगेश्वरानंद जी जी से था। वो दौड़कर उसके पास गए कि भाई हलवाई, तुम्हारा जितना नुकसान हुआ हो सारे का पैसा तुम ले लो, इतने बड़े तपस्वी को तुम कलछे से मार रहे हो, मैं इनको जानता हूँ। महात्मा जी बोले कि नहीं स्वामी जी आप चुप रहिए, मैंने तो जानबूझ करके ऐसा किया कि मुझको सजा मिले। तो जो भी उसका नुकसान था योगेश्वरानंद जी ने भरपाई कर दी और अकेले में आकर कहा कि देखिए स्वामी जी, मैं तीस वर्षों से केवल पत्ते उबाल कर खा रहा था। इस बीच मैंने नमक का सेवन किया, न मीठे का न मिर्च का, किसी प्रकार का स्वाद नहीं। आज जब मैं बाजार में चल रहा था तो ये गरम गरम जलेबी हलवाई तल रहा था। मेरा मन ललच गया कि देखिए इसका स्वाद क्या होता है, तो मैं मांग कर खा सकता था, लेकिन मैंने जानबूझकर सोचा कि आज मैं इसको दंडित करूं और मैंने इसके जो मिठाइयों का ढेर था उसी में मुंह डाल दिया और इसी क्रोध में कि सारी मिठाई जूठी कर दी, उसने कलछे से मेरे ऊपर प्रहार किया। अब मुझे दंड मिल गया है, मैं खाने की कोशिश नहीं करूंगा। आप सोचिए, खाया किसने? समान रूप से महात्मा जी ने। किसके माध्यम से? मुख के माध्यम से। रस किसने लिया? इंद्रियों ने लिया। इंद्रियों के राजा मन ने लिया। और मन पर भी नियंत्रण किसका है? चित्त का, क्योंकि चित्त में खाने का संस्कार है। चित्त पर नियंत्रण किसका है? बुद्धि का। बुद्धि के ऊपर किसका नियंत्रण है? अहंकार का। मैं मनुष्य हूं और मुझे जलेबी खानी है। यदि ये अहंग आ जाता है कि मैं आत्मा हूं, मैं शुद्ध बुद्ध हूं, ये बेसन, गुड़ और घी से बनी हुई जलेबी मुझे वशीभूत नहीं कर सकती, तो उसके पास रहकर भी वो कभी जलेबी को खाने की इच्छा नहीं करते। लेकिन तीस साल तक वृक्षों के पत्ते उबाल उबाल कर खाने वाला महात्मा जब सामने जलेबी आती है तो अपना धैर्य खो बैठता है। क्यों? क्योंकि ज्ञान और वैराग्य दोनों की कमी है। वो महात्मा जी हठ से जीतना चाहते हैं। ज्ञान चक्षु खुला होता तो जानते कि मैं शुद्ध हूँ, बुद्ध हूँ, मैं परम तत्व की अंगरूपा हूँ, ये जलेबी मुझे वशीभूत नहीं कर सकती। और यदि उन्होंने ध्यान में स्वयं को जाना होता, ध्यान से अपने चित्त के संस्कारों को नष्ट कर लिया होता, तो रात दिन उस दुकान वाले के सामने भी रहते तो कभी भी जलेबी उनको सम्मोहित नहीं कर सकती थी। ध्यान का महत्व आप समझ गए होंगे। उस महात्मा ने 25 वर्षों तक पत्ते उबाल उबाल कर खाए, कभी चावल नहीं खाया, रोटी नहीं खाया, फिर भी ये Jeeva प्रबल होती, क्योंकि उसका पुराना संस्कार है। उन्हें कई जन्मों में जलेबी खा रखी है, संस्कार उभर गया देखकर। जिसको बोध हो जाएगा कि जैसे आनंद का सागर है और उस सागर की मैं अभिन्न स्वरूपा लहर हूं, तो संसार में क्यों पड़ेगा। देखिए आज संसार में क्या है? संसार में राग द्वेष है। राग द्वेष क्यों होता है? राग होता है आसक्ति कि यह मेरा है। द्वेष कब होता है? जब उससे काम नहीं बनता तो उससे द्वेष बन जाता है। पति पत्नी में भी राग होता है। शादी से पहले खूब आसक्ति होती है, शादी के कुछ महीने के बाद दोनों में झगड़ा होने लगता है, द्वेष में बदल जाता है। कभी तलाक की स्थिति होती है, मारपीट होती है, प्रेम नहीं होता। प्रेम निर्विकार है। प्रेम का अर्थ होता है हृदय का समर्पण, कुछ चाहत नहीं। राग में कुछ चाहत होती है, राग की जब पूर्ति नहीं होगी तो द्वेष में परिणत हो जाएगा। प्रेम अक्षरातीत के हृदय में बसता है, आत्मा और परमात्मा के हृदय में प्रेम बसता है। माया में प्रेम नहीं है, माया में आनंद नहीं है, माया में न आनंद है, न प्रेम है, न शांति है। इसलिए तो Veda में बार बार कहा, कहा गया है कि दो शांति, अंतरिक्षम शांति, पृथ्वी शांति, आपस शांति, वनस्पति शांति। हम कहते हैं कि क्या करें, तारतम तो ले लिया, अशांत रहते हैं। अशांत क्यों नहीं रहेंगे? जब आप अपने प्राण वल्लभ, प्राण प्रीतम को हृदय में नहीं बसाएंगे, आंखें बंद कर उसको देखने का प्रयास नहीं करेंगे, तो शांति कहाँ से आएगी? देखिए चितवनी का अर्थ क्या होता है? चितवनी यानी बोलचाल का भाषा का शब्द है। चितवनी का अर्थ होता है अंतःचक्षुओं से देखना, अंतर्दृष्टि से देखना। जिसे बोलचाल की भाषा में कहते हैं ना तिरछी चितवनी। तिरछी चितवनी का मतलब नेत्रों की प्रेममयी दृष्टि।
यानी आत्मदृष्टि से परमात्मा को देखने के लिए जो प्रक्रिया अपनाई जाती है उसको कहते हैं चितवनी। योग का अर्थ क्या होता है? योग का अर्थ बोलचाल में होता है जोड़ना, लेकिन आध्यात्मिक अर्थ क्या होता है? मिलन। हमारी आत्मा और हमारे प्रीतम परब्रह्म के बीच में ये जो माया का पर्दा, प्रकृति का पर्दा आ गया है, इस पर्दे को हटा दे ताकि हम अपने प्राणेश्वर को देख सकें। बस इसी को कहते हैं योग। लेकिन सुंदर साथ को योग से चिढ़ लगती है। योग शब्द साहित्यिक है और चितवनी क्या है? बोलचाल की भाषा का शब्द है। हम चित्त की वासनाओं को समाप्त कर दें, चित्त के संस्कारों को समाप्त कर दें। जैसे हमने अपने असंख्य जन्मों में क्या-क्या भोग किया है सबको भुला दें। हमने अच्छे-अच्छे व्यंजन खाए होंगे, कभी राजा रहे होंगे, सोने के सिंहासन पर बैठते होंगे, फूलों की सैया पर सोते होंगे, छप्पन व्यंजन खाते होंगे, मांस भी खाते होंगे, शराब भी पीते होंगे, इन सबको भुला दें। हम स्त्री बने होंगे, पुरुष बने होंगे, कीड़े मकोड़े बने होंगे, पशु पक्षी बने होंगे, इन सबको भुला दें। हम अपने स्वरूप को देख लें कि जैसा मेरा प्रीतम आनंद का सागर है, प्रेम का सागर है, उसी सागर की लहर मैं हूँ। मेरे और उसके बीच में कोई पर्दा नहीं है। इसी को तो योग कहते हैं। चित्त के संस्कारों को समाहित करना, चित्त की वृत्तियों का निरोध। जो कुछ हम सोचते हैं, देखते हैं, हमारे हमारी पांचों इंद्रियों से, पांचों ज्ञानेंद्रियों से, पांचों कर्मेंद्रियों से जो कुछ हो रहा है, आंख देख रही है, आंख पांचों इंद्रियों का राजा कौन है? मन। कान सुन रहा है, नासिका सुगंध का रस ले रही है, त्वचा कोमल स्पर्श का सुख ले रही है। ये सब किसके माध्यम से हो रहा है? मन के माध्यम से। मन किसके अधीन है? जीव के अधीन है। बुद्धि में जो स्थिति आ रही है उस वैसे ही चित्त के संस्कार उभर रहे हैं। कई बार जब ध्यान की बात होती है तो सुंदर साथ एक प्रश्न खड़ा करता है कि इतना प्रतिबंध क्यों लगाया जाता है कि यह ना खाओ, यह ना खाओ। अरे कुछ भी खाओ, ध्यान में बैठ जाओ, राज्य तो मिलेगी। ऐसा नहीं है। आप सब कुछ खाइए जो सात्विक पदार्थ है। रासिक पदार्थ खाएंगे तो रजोगुण से मन चंचल होता है। देखिए, सतोगुण में ज्ञान और प्रेम की स्थिति आती है। ज्ञान और प्रेम की स्थिति आएगी तभी आप समर्पण के पथ पर चल पाएंगे। वह परम प्रेम की बात नहीं कर रहा हूं। प्रीति, ज्ञान और प्रीति जब आपके पास स्नेह रहेगा तभी तो आप राज्य का ध्यान करेंगे। रजोगुण जब रहेगा, रजोगुण में क्या है? कट, जो कड़वा लगे, जैसे करेला, अम्ल, खट्टा, आप खूब खट्टी चीज़ें खाएँ करेंगे तो मन चंचल बनेगा। खूब नमक नमक पड़ा फिर भी ऊपर से नमक डालेंगे। अति उष्ण, बहुत गर्म, जैसे खूब खौलता हुआ दूध पीना, खौलती हुई चाय पीना, खूब खौलता हुआ जिसको जिह्वा पर रखते ही जलने लगे। तीक्ष्ण, खूब तीखी तीखी मिर्ची खाना, एक एक चम्मच लाल मिर्ची डाल सब्जी में डालकर खा लेना और आंख बंद करके बैठ जाना, क्या ध्यान लगेगा? क्योंकि आपके आहार से आपकी बुद्धि चंचल हो उठी है और चित्त को जहां प्रेम में डूबना चाहिए, संसार को भूलना चाहिए, वो स्थिति नहीं हो पाई है। बैजू को बावरा क्यों कहा जाता है? इसलिए कि वो गाने में इतना पागल हो गया कि उसको कुछ पता नहीं कि मैं हूं कहाँ। जब उसका पिता का वध कराया था हर तानसेन ने, तो तलवार लेकर जाता है कि मैं अपने पिता का बदला लूंगा। देखता है कि तानसेन संगीत की धुन में इतना व्यस्त हैं, आंखें बंद करके गा रहे हैं। उसने सोचा कि नहीं, मैं तलवार से नहीं मारूंगा, मैं इस संगीतकार को संगीत से ही हराऊंगा, अपने पिता की मृत्यु का बदला लूंगा। लेकिन मैं ये तो दुनिया को भूल चुका है। जब हरिदास जी संगीत की साधना करते थे तो पूरे वन में पशु पंछी सब शांत हो जाते थे। बताइए, आजकल के संगीतकार जो कला सीख गए हैं, शराब पी करके गाते हैं। जितनी सीखी है उन्होंने शराब, उसको दोहरा तो सकते हैं, लेकिन संगीत में डूब नहीं सकते, क्योंकि संगीत में डूबने के लिए उनको हरिदास जैसा भक्ति वाला हृदय चाहिए, प्रेम चाहिए। संग हरिदास जी क्या खाते होंगे? कंद मूल फल फूल, सात्विक आहार है तो संगीत की साधना कर रहे हैं। समाधि अवस्था कब प्राप्त होगी? जब आपका मन सतोगुणी होगा, जब आपके रजोगुण तमोगुण के संस्कार दब जाएंगे, तभी आप शांति से बैठ सकेंगे, आप मन को रोक सकेंगे। इसलिए मैं कहता हूँ कि भले ही आपके पास परम धाम का ज्ञान है, लेकिन प्रकृति की मर्यादा का उल्लंघन तो आप नहीं कर सकते। आप सोचें कि खूब लहसुन प्याज की छौंक डाल लेते हैं, खूब तीखी तीखी लाल मिर्ची का आनंद ले लें, गरम गरम खूब खौलती हुई चाय पी लें और छः घंटा चितनी में बैठे रहें, नहीं बैठा सकते आप। हाँ, जबरन शरीर को हठपूर्वक बैठा सकते हैं, लेकिन सुरता आपकी कभी नहीं लगेगी, क्योंकि रजोगुण आपके मन और इंद्रियों में क्षोभ पैदा करता रहेगा। इसलिए जो सुंदर साथ अपने आहार की शुद्धि नहीं करेंगे, उनको ये आशा नहीं करनी चाहिए कि उनको चितवनी का सुख मिल पाएगा। जो तामसी भोजन करते हैं, तामसी भोजन क्या है? यात यामम गतरसम, जिसका रस चल गया हो, पूर्तिम च परिस्तम च, सड़ा गला हो, जिससे दुर्गंध आ रही हो, समझिए कि वो तामसिक है।
लहसुन प्याज औषधि है, औषध के रूप में उसका प्रयोग करें तो ठीक है, लेकिन भोजन को स्वादिष्ट बनाने के लिए जब आप प्रयोग करते हैं उसको खाने में कोई पाप नहीं है। लहसुन प्याज औषधि है, उसको खाने में पाप नहीं है, लेकिन जब आप साधना करते हैं तो आपको सात्विक होना ही पड़ेगा। लहसुन प्याज की जब छौंक लगाएंगे तो देखिए उसकी दुर्गंध अंडे से मिलती जुलती है। दुर्गंध जिसमें हो, मांस में दुर्गंध है, शराब में दुर्गंध है, लहसुन प्याज में दुर्गंध है, सड़े गले भोजन में दुर्गंध है, ये दुर्गंध आपके मन में तमोगुण पैदा का संचार कर देगी, फलस्वरूप आपका मन भागने लगेगा। मन तो का कोई दोष नहीं है। जैसे मैंने अभी आपको कहा, उस महात्मा जी ने जिलेबी में मुंह डाल दिया, जिलेबी का जो पूरा टोकरा रखा था मुंह डाल दिया, मार किस पर पड़ी? सिर पर। अब पूछा जाए किसमें किसका दोष है, सिर का दोष है या मुख का दोष है? सूरदास जी को सुंदर स्त्री को देखकर मन में पाप हुआ। महात्मा बनने के बाद उन्होंने बहुत ग्लानि हुई कि मैं पानी जिसके हाथ से पीने जा रहा हूँ उसको भी देखकर मेरे मन में पाप आ गया। पहले तो जिस अपनी प्रेमिका के पास गया था उसने मुझे फटकारा कि मैं एक सौ के ऊपर बैठ कर आया हूँ, सर्प की रस्सी बना करके आंगन में कूदा हूँ। आधी रात को जब मुझे फटकार मिली तो मैं महात्मा का भेष धारण किया, और जब पानी पीने के लिए एक सुंदर युवती आई तो उसको देखकर मेरा मन चलायमान हो गया, मैं इस आंख को ही क्यों न फोड़ दूँ। ऐसा कहा जाता है कि उन्होंने उसी से आंख सुई मांगकर अपनी आंखें फोड़ ली। सुई का आंखों का क्या दोष है? इन्हीं आंखों से तो हम अपने पूज्यजनों को देखते हैं, गुरुजनों को देखते हैं, माता पिता को देखते हैं, इन्हीं आंखों से हम अपनी बहन को देखते हैं। आंख का दोष नहीं है, दोष किसका है? मन में बुरे विचार का। मन का भी दोष नहीं है, मन के ऊपर तो चित्त है। जिसके चित्त में जन्म जन्मांतरों की वासना भरी है वो मन को प्रेरित कर रहा है, तो क्या करें? चित्त भी बेचारा क्या करे? चित्त के ऊपर किसका नियंत्रण है? बुद्धि का। बुद्धि जैसी होगी वैसा ही तो चित्त के संस्कार उभरेंगे। जैसे आप टीवी में ब्लैक एंड वाइट जो आजकल नहीं हो रही है, पहले ब्लैक टीवी चला करती जिसमें सफ़ेद चित्र आया करता, आज तो घर घर रंगीन टीवी चल गई है। आप सोचिए, सीडी भी यदि रंगीन वीडियोग्राफी हो तभी तो वो चित्र आएगा वैसा। जैसा संस्कार चित्त में उभरेगा मन वैसा ही कार्य करेगा, और बुद्धि जैसी होगी वैसे ही संस्कारों को उभारेगी।
हर प्राणी में सत्व रज तम तीनों है, सतोगुण भी है, रजोगुण भी है, तमोगुण भी है। जब हम दूध फल खाते हैं, अल्प मात्रा में भोजन करते हैं, तो हमारा मन सात्विक होता है। जब हम तीखी तीखी मिर्चें खूब खाते हैं, खूब गरम गरम चाय पीते हैं, तो हमारा मन रजोगुणी हो जाता है। जब हम शराब पी लेते हैं, अंडे मांस खा लेते हैं, तो हमारी बुद्धि रजोगुण तमोगुणी हो जाती है। जैसा आहार होता है, आहार शुद्ध हो सत्व शुद्धि। भोजन की शुद्धि होगी तो बुद्धि की शुद्धि होगी, बुद्धि शुद्ध होगी तो चित्त शुद्ध होगा और सतोगुणी संस्कार उभरेंगे। चित्त शुद्ध होगा तो हमारा मन वैसा होगा और हमारी इंद्रियां वैसे ही कार्य करेंगी। रात को आप एक बोतल शराब पीकर बैठ जाइए कि हमें तो आज पूरी रात ध्यान करना है, क्या ध्यान कर पाएंगे? क्योंकि आपके पूर्व जन्मों के हजारों जन्मों के बुरे संस्कार उभर कर आपके चित्र चित्त रूपी चित्रपट पर तैरने लगेंगे और आप उन्हीं विचारों में इतना घूम जाएंगे, चाहे आपने पूरी परिक्रमा याद कर ली हो, पूरा सागर श्रृंगार याद कर ली हो, आपकी चितवनी कभी भी लगने वाली नहीं है। तो ये प्राथमिक कक्षा है। जैसे देखिए, ये आपके सामने ये पुस्तकालय की दो मंजिली इमारत खड़ी है, इसकी नींव को कमजोर कर देंगे तो क्या ऊंची बिल्डिंग खड़ी हो सकती? तीनों चीजें हैं, शरीर का आसन, मन का आसन, जीव का आसन, आत्मा का आसन। जब इसमें समन्वय नहीं होगा तो कुछ काम नहीं होगा। शरीर का आसन सिद्ध है तो मन का आसन तभी होगा। यदि शरीर स्थिर नहीं है तो मन भी स्थिर नहीं रहेगा। आपने चितवनी में अभी तक में आपने सुना होगा, देवचंद जी की सुरता लग जाती है, अखंड ब्रज में जाते हैं, घुगनी का प्रसाद खाने के लिए जैसे ही नीचे हाथ करते हैं, हाथ जमीन से टकरा जाता है, उनकी सुरता टूट जाती है। क्यों? उनको लगता है कि मैं यहाँ हूं। शरीर से पहले परे होना पड़ेगा। शरीर से परे होने के लिए क्या करना पड़ेगा? आप जितनी देर बैठिए, जरूरी नहीं है कि दो घंटा ही बैठिए, लक्ष्य रखिए कि दो घंटा बैठिए बैठे हैं, चार घंटे का लक्ष्य रखिए। जब आधे घंटे भी बैठते हैं तो हाथ ऐसे कर लिया तो ऐसे न कीजिए, इस तरह से बैठिए कि आपका शरीर हिले डुले ही नहीं, आपको पता ही ना हो कि आप बैठे हैं। जितनी यात्रा करनी है चित्त ध्यान के मार्ग पर सही तरीके से कीजिए। आप आसन लगाकर बैठे हैं, कभी इधर खुजा रहे हैं, कभी उधर खुजा रहे हैं, कभी घुटने को ये कर रहे हैं, तो आपके शरीर का आभास हो रहा है कि मैं हूं। ये शरीर क्या है? ब्रह्मांड का छोटा रूप। ब्रह्मांड में जो कुछ है आपके शरीर में है। कारण प्रकृति इसमें है। कारण प्रकृति आप जानते हैं, कारण प्रकृति में विक्षोभ होता है तो सबसे पहले क्या पदार्थ बनता है? बुद्धि। मन, चित्त, बुद्धि, अहंकार, ये हमारे कारण शरीर है। सूक्ष्म शरीर में सूक्ष्म प्रकृति आ जाती है। स्थूल शरीर में आप देखते हैं ना, ये पंचभूतों का शरीर है। जल, अग्नि, वायु से बना हुआ, आकाश से बना हुआ ये पंचभूतों का शरीर स्थूल शरीर है। तो आप शरीर को केवल ये शरीर मत समझ लीजिए, इसमें सूक्ष्म रूप से सूक्ष्म प्रकृति है, कारण रूप से कारण प्रकृति है। जब आप शरीर से परे हो जाएंगे तो भी तभी आपकी सुरता अखंड में विहार करेगी। इसलिए शरीर से पहले परे होने का पहला कदम है स्थिर होकर बैठने का अभ्यास करना। आप इसका अर्थ ये मत समझिए कि आपको मैं योग साधना करा रहा हूँ जैसा दूसरों में कराया जाता है। योग साधना, जैसा कि मैंने कहा, योग का अर्थ होता है मिलन। शब्दों के हेर फेर में सांप्रदायिक विवाद बहुत खड़ा हो गया है। जैसे बुद्धिस्ट क्या कहेंगे, हम केवल विपश्यना को मानते हैं और किसी को नहीं मानते। विपश्यना का अर्थ क्या होता है? विशेष रूप से ज्ञान दृष्टि से देखना कि ये सारा संसार क्षणिक है, नश्वर है, और हम कौन है, शांति का मार्ग कहाँ है, इसको कहते हैं विपश्यना। इसलिए उसमें श्वासों पर मन को केंद्रित करके संवेदनाओं के आधार पर साधना की प्रक्रिया है। वीतराग योग क्या किसको कहते हैं? राग से रहित हो जाना ही वीतराग, वीतराग होना है। दर्शन शास्त्र में एक सूत्र आता है, राग उपहत ध्यानम, राग से रहित हो जाना ही ध्यान है। दर्शन ने जिसको कहा, वैसे जैन दर्शन भी कहता है कि हम वीतराग योग को मानते हैं। राजयोग का अर्थ क्या होता है? वह रहस्यमय योग जो गुप्त रूप से ऋषि परंपरा में चलता रहा है। यह योग जो है चौराहे पर खड़े होकर बांटने की वस्तु नहीं है। एक बात बताऊं, एक बार कोहनूर हीरा जब निकला था तो एक हलवाहे को मिल गया था। उसने हल्की मुठिया में लगा दिया था कि तुम जब मैं जोतूं तो ये चमकता रहे। उस बेचारे को उसकी कीमत का पता नहीं है। किसी भी योग के उपदेष्टा ने जब किसी को उपदेश दिया है तो बताया है कि जब तक कोई इसका पात्र न बन जाए योग विद्या नहीं सिखानी चाहिए। क्यों? क्योंकि वह उसकी कीमत नहीं समझेगा और उसका उपहास उड़ाएगा, तो उसकी गरिमा कलंकित होती है। जैसे कोहनूर हीरे को हल जोतने में के फाल में उसमें मुठिया में लगा दिया जाए तो उसका अपमान है। तो जो विद्या हमें परमात्मा का साक्षात दर्शन कराए, उसको ऐसे लोगों में बांटना जो कभी ध्यान के प्रति भावना रख, रखते।
कठोपनिषद में कहा गया है, न अशांत मानसो अपि प्रज्ञानेन एनम अपने आप। अशांत मन वाला भी इसको प्राप्त नहीं कर पाता। न दुश्चरितो, न अशांतो, न असमाहित है। जिसका आचरण पवित्र नहीं, जिसमें श्रद्धा नहीं, भावना नहीं, उसको आप चितवनी भी सिखा देंगे तो क्या करेगा? लेकिन आज स्थिति यह है कि जबरन सबको सिखाना पड़ रहा है। क्यों सिखाया जाता है? कि यदि ये नहीं सिखाया जाए तो सब कुछ समाप्त हो जाएगा। वैसे तो ये विधान ऋषियों ने किया था, वैसे इस बात को मैं पूरी तरह से नहीं मानता। हाँ, चितवनी की जो गुह्य बातें हैं, जो इसमें श्रद्धालु होगा उसी को ही आत्मसात होगी। आप सिखाइए सबको, लेकिन सभी करेंगे नहीं। जो कर्मकांडी लोग हैं उनसे कर्मकांड छूटेगा ही नहीं। चितवनी कौन करेगा? जिसके ऊपर परब्रह्म की कृपा होगी, राज्य की कृपा होगी, वही चितवनी ध्यान की तरह मुड़ता है। नहीं तो देखिए सात अरब जनसंख्या है, कौन ध्यान करता है, किसको पढ़िए? पहले तो ज्ञान कोई सुनना नहीं चाहता। यहाँ मेला लगता है इसी सरसावा में शंकर जी का, सामान खरीदना हो तो इतनी भीड़ होती है कि आप जा नहीं सकते। आप पूरे सरसावा में वो ढिढोरा पिटवा दीजिए कि भाई ध्यान सिखाया जा रहा है, सौ लोग भी नहीं आएंगे, किसी भी शहर में नहीं आएंगे, क्योंकि संसार के लोगों को ध्यान से, परमात्मा के दर्शन से कोई भी लेना देना नहीं है। इसलिए विधान है कि सबको पात्रता में लाया जाए। पहले ज्ञान सुनाइए, ज्ञान से श्रद्धा पैदा कीजिए, श्रद्धा से उनमें परब्रह्म के प्रति विश्वास पैदा कीजिए, तब उनको सिखाइए कि हाँ ध्यान करना आवश्यक है। जिसको परमात्मा पर श्रद्धा नहीं, परमात्मा को मानता भी ना हो और उसको सबसे कीमती वस्तु दे दी जाए तो उसका वो अपमान करता है। जैसे शंकर जी क्या हैं, सृष्टि के प्रारंभिक योगी हैं, हिमालय में बैठे हैं जहाँ चारों ओर बर्फ ही बर्फ है, वहां बैठ कर के वो ध्यान कर रहे हैं। ऐसा व्यक्ति तो ध्यान के महत्व को जानता है कि ध्यान की गरिमा क्या है। जो व्यक्ति रात को सोते समय भी शराब पीता है, दोपहर को भी मांस खाता है, परमात्मा को मानता ही नहीं, उसको कहिए कि हम आपको आइए परम धाम का ध्यान बताते हैं, तो वो उपहास उड़ाएगा। इसमें किसका अपमान हुआ? जो ब्रह्मांड की सबसे कीमती वस्तु है ध्यान, उसका अपमान हुआ। इसलिए सिखाना सबको है, लेकिन पहले उसको पात्रता में लाना है कि वह व्यक्ति इस ध्यान विद्या का अपमान तो न करे, क्योंकि जब तक मनुष्य में सम्मान नहीं पैदा होता, श्रद्धया लभते ज्ञानम, श्रद्धा नहीं आती, ज्ञान के प्रति श्रद्धा नहीं है, ध्यान के प्रति श्रद्धा नहीं है, परमात्मा के प्रति श्रद्धा नहीं है, वो व्यक्ति जीवन में कुछ नहीं कर सकता। इसलिए जो आज तो समय का अभाव हो रहा है, शाम को भी प्रवचन होगा, उसमें इन्हीं तथ्यों पर प्रकाश डाला जाएगा। कल भी इन्हीं तथ्यों को लेकर चला जाएगा कि उपयोगिता क्या है ध्यान की, ध्यान हम क्यों करें और न करने से हमारा क्या नुकसान है। मैं आपको बता रहा था, पहली कक्षा है अचलत्तम सापेक्ष, अचल होकर के बैठने का अभ्यास करना। आप कहते हैं कि बैठते ही नींद आती है, क्यों? यदि आपका भोजन गरिष्ठ है तो निद्रा आएगी। योगी का आहार कितना होता है जिससे शरीर चल फिर सके, लेकिन ऐसा नहीं कि बिल्कुल खाना छोड़ दीजिए। सायं की चर्चा में गीता के एक श्लोक की व्याख्या की जाएगी। युक्त आहार विहारस्य युक्त कर्मस्य चेष्टा युक्त स्वप्नबोधस्य योगो भवति दुखा। इस एक श्लोक में योगेश्वर श्री कृष्ण ने बहुत कुछ कह दिया है। मैं संकेत में आपको कह रहा हूं, जब आप ध्यान में बैठे हैं, चितवनी में बैठे, हाँ आप ये मत समझिए कि ध्यान और चितवनी में कोई अंतर है। एक साहित्यिक भाषा है। ध्यान किसको कहते हैं? एक तानता, जिस लक्ष्य को आप देख रहे हैं उसको एकटक देखना ही ध्यान है, उसी को तो आप चितवनी कहते हैं। हाँ, अंतर यह होता है कि पहला प्रकृति का ध्यान होता है। आप किसी परमहंस के चित्र को ध्यान में, धारणा में लाएंगे, परम धाम की धारणा करेंगे, कुछ न कुछ तो कर रहे हैं। तो अभी आपका मन प्रकृति से परे नहीं हुआ है, परम धाम नहीं पहुंचा है। ज्ञान दृष्टि से आप देख रहे हैं कि परम धाम है, लेकिन आपकी अंतर्दृष्टि नहीं खुली है। लेकिन लक्ष्य तो आप उसी में ले जा रहे हैं, इसलिए कहते हैं तत्प्रति एकतानता ध्यान। एकतानता किसको कहते हैं? झरने का पानी गिर रहा है ऊपर से, लगातार गिरता रहता है, कभी ऐसा तो नहीं कि दो मिनट के लिए रुक जाए। उसी तरह से आपकी अंतर्दृष्टि लगातार लक्ष्य में बनी रहे, उसको कहते हैं ध्यान, और उसी को तो आप चित्त नहीं कहते हैं। ये तो साहित्य की भाषा का अंतर होता है। बीतक में एक चौपाई है, तहाँ ध्यान में हुआ दर्शन। आप इस ध्यान शब्द को क्या काट कर देंगे क्या? लिखा तो लालदास जी नहीं है। ऐसा नहीं समझना चाहिए, हमें सांप्रदायिक कट्टरता नहीं पकड़नी चाहिए। सत्य जहां से उपलब्ध हो, आपका हृदय इतना व्यापक होना चाहिए कि सांप्रदायिक परिधियों से ऊपर उठकर जो धामधनी ने वाणी में कहा है उस परम सत्य को अंगीकार कीजिए। यदि आप ये सोचते हैं कि तिलक लगाना, माला पहनना, कंठी पहनना हमारी निशानी है, तो आपकी ये निशानी नहीं है, ये तो भेष है। आपकी निशानी क्या है? अटूट श्रद्धा, अटूट समर्पण, राज्य को पाने के लिए अटूट पुरुषार्थ।
और सात्विक आहार और दृढ़ आसन, पहली कक्षा है दृढ़ आसन की। जब तक आसन आपका दृढ़ नहीं होगा तो चितवनी का भवन खड़ा ही नहीं होगा। आपको जितनी ऊंचाई पर पहुंचना है, आपको अपने शरीर का आसन, कबीर जी ने एक चौपाई में सब कुछ कहा है। तन थिर, शरीर स्थिर हो जाए, मन थिर, मन स्थिर हो जाए, सूरत और निरत स्थिर हो जाए। सूरत निरत क्या है? जब आपकी चेतना प्रकृति मंडल में रहती है तो सूरत कहलाती है, और जब वो प्रकृति से परे हो जाती है तो निरत कहलाती है। तन थिर, मन थिर, पवन थिर, सूरत निरत थिर हो। कितने समय के लिए? कह कबीर ता पलक की कल्प न पावे कोई। एक कल्प में चार अरब बत्तीस करोड़ वर्ष होते हैं। चार अरब बत्तीस करोड़ वर्षों तक आप जप, तप, पूजा पाठ, परिक्रमा कुछ भी करते रहिए, लेकिन प्रीतम से मिलन नहीं होगा। पलक झपकने के लिए आपका शरीर स्थिर हो जाए, मन स्थिर हो जाए, सूरत और निरत स्थिर हो जाए, आत्मदृष्टि स्थिर हो जाए, तो आपको प्रीतम का दीदार हो जाएगा। यही नहीं होता। पहली कक्षा क्या करना है सबको? हम स्थिर बैठने का अभ्यास करें। जरूरी नहीं है कि पहले दिन आपको एक घंटा बैठने की आदत पड़ जाए। जिस आसन पर आपका शरीर काम करे, जैसे जिनके पैर पतले होते हैं वो पद्मासन पर बैठ सकते हैं। सिद्धासन सबके लिए नहीं है। सिद्धासन में शर्त यह है कि सिद्धासन पर वही बैठे जिसके मन में कभी बुरे विचार न आते हों। सिद्धासन पर बैठकर बुरे विचार सोचना, विषय का चिंतन करना, अपने को पतन के गड्ढे में गिराना होता है। सिद्धस्य आसनम इति सिद्धासनम, सिद्ध पुरुषों का आसन है, उस पर सामान्य व्यक्ति को बैठने का अधिकार नहीं है। सिद्धासन की साधना वही करे जो या तो बस्ती से दूर हो, गुफा में रहता हो, या बस्ती में रहकर भी विषय का चिंतन न करे, वही सिद्धासन पर बैठे, नहीं तो न बैठे। पद्मासन में बैठिए। पद्मासन का अर्थ क्या होता है? देखिए, इस आसन में एक विशेषता है। राज्य के सिंहासन के नीचे भी न कमल का फूल है। किसी भी देवी देवता को देखिए वो किस पर बैठते हैं? कोई गुलाब के फूल पर नहीं बैठेगा, सब कमल के आसन में बैठते हैं। ये क्या है? हस्त कमल। ये क्या है? हृदय कमल। ये क्या है? मुख कमल। ये क्या है? नेत्र कमल। सबकी कमल से उपमा दी गई है। कमल में क्या गुण है? कोमलता है, सौंदर्य है, सुगंधि है। आपकी आत्मा में भी प्रीतम को पाने के लिए कोमलता हो जाए। मोमिन दिल कोमल कया तो अर्श पाया खिताब। ज्ञान की सुगंधि हो आपके अंदर, प्रेम की सुगंध, सौंदर्य हो आत्मा का, तो ये पद्मासन उस तरफ ले चलता है। पद्मासन आपको अधिक से अधिक सतोगड़ी बनाता जाएगा धीरे धीरे।
कुछ लोगों के ये ये मसल्स बहुत ज़्यादा होते हैं, पैर, हाथ, जांग, पैर मोटे होते हैं, उनको पद्मासन में बैठना बहुत कठिन होता है। तो उनके लिए समत्वासन है। समत्वासन देखिए कैसे बैठा जाता है। इस पर इसको रखिए और इस पर इसको रखिए। पीठ और गर्दन सीधी होनी चाहिए। ऐसे झुकने पर एक समस्या होती है, मन तो एकाग्र हो जाता है, लेकिन जो ऐसे झुक जाएंगे तो पीठ में दर्द होने का की संभावना रहती है, ये गर्दन में सर्वाइकल भी हो सकती है। या तो ऐसे बैठिए ताकि शरीर तना रहे, सीधा होकर के जितने देर बैठिए सीधा होकर के बैठिए। पीठ और गर्दन को हमेशा सीधा रखिए ताकि आप आराम से बैठ सकें। जब आपकी पीठ गर्दन सब सीधे रहेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि आप कोमल सैया पर सो रहे हैं, आपको कोई बैठने का कष्ट नहीं आएगा। जब आप सिद्ध हो जाए तो आप चार घंटे बैठे रहिए, जैसे छः छः घंटे आप कोमल सैया पर सोते हैं ना गद्दों पर, वैसे ही आसन पर भी ध्यान में बैठे रह सकती हैं। ये आसन के लिए सिद्धि करनी पड़ेगी। थोड़े दिन का कष्ट है, इस कष्ट को झेल जाएंगे तो आपको, जैसे मैंने कहा, मजबूत नींव बनाई जाएगी तो दस मंजिली इमारत खड़ी कर लीजिए। नींव ही कमजोर रहेगी तो दूसरी मंजिल से ऊपर ले जाना खतरनाक हो जाता है। उसी तरह से यदि आपने शरीर का आसन सिद्ध कर लिया तो आपने एक बहुत बड़ी बाजी जीत ली। आप शरीर को हिलाइए डुलाइए नहीं। जैसे आप सोफे पर बैठकर सामने टीवी पर कोई पिक्चर देखने लगते हैं तो आप इतने खो जाते हैं कि दाएं बाएं नहीं देखते। उस समय कोई आपको आवाज़ देता है तो आपको बहुत बुरा लगता है। इसका कारण क्या है? उस समय शरीर आपका हिलता डुलता नहीं है क्योंकि आप किसी में खो गए हैं। इसलिए योग दर्शन में एक सूत्र आता है, अनंते वा समापन्नम चित्तम आसनम निवर्तयति। अनंत गुण वाले, अनंत प्रेम वाले, अनंत शक्ति वाले उस परमात्मा में जब चित्त लग जाता है तो आसन स्थिर हो जाता है। जैसे अपनी मनपसंद पिक्चर देखते समय तीन घंटे कैसे बीत गए आपको क्या पता चलता है, लेकिन आपको तीन घंटे बैठा दिया जाए चितवनी में, मैं समझता हूँ आधे से ज़्यादा सुंदर साथ आना बंद कर देंगे। क्यों? क्योंकि राज्य में मन नहीं लगता, पिक्चर में मन लग जाता है। जब वैसे ही ध्यान में मन लगने लगेगा तो आपका शरीर आसन अपने आप सिद्ध हो जाएगा, कोई परेशानी नहीं होती। अधिकतर सुंदर साथ कहते हैं कि पीठ में दर्द होता है, कमर में दर्द होता है, ये सब बहाने हैं। किसी ने आज तक नहीं कहा कि मैं तीन घंटे की पिक्चर देखते समय मुझे कहीं दर्द हुआ, क्योंकि रस किस में आ रहा है? पिक्चर में। राज्य के प्रेम में कभी रस नहीं आता। हाँ, और जिसको राज्य के प्रेम का रस मिल जाएगा, चितवनी का रस मिल जाएगा, उसको इस दुनिया के जितने हीरे मोती हैं, सारी दुनिया का अरबों खरबों का जितने धन होगा, ट्रिलियन वगैरह जो कुछ, सारी पृथ्वी का धन भी दे दिया जाए और कहो, कहा जाए कि तुम चितवनी न करो, कहेगा कि नहीं, मुझे तो चितवनी करनी है, इस सारी दुनिया का राजपाट मुझे नहीं चाहिए। लेकिन जब वो रस नहीं मिलता तो कहते हैं कि अरे क्या चितवनी करना, क्या सारी दुनिया किसके पीछे भाग रही है? धन कमाने के पीछे। अधिक से अधिक धन कमाओ, शादी विवाह करो और कोल्हू के बैल की तरह पिसते रहो, बूढ़े हो जाओ और खांसते खांसते मर जाओ। यही तो दुनिया की कहानी है। बुढ़ापे में भी जवानों को तो मोह छूट जाता है, बुढ़ों को मोह नहीं छूटता। पोते पोतियों का मोह इतना बड़ा होता है, बुढ़ापे में भी कोई मोह छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। न जाने कितनी बार मरे हैं, कितनी बार जन्मे हैं, कितनी बार गर्भ का कष्ट झेला है प्राणी, लेकिन उस संसार से परे होकर परमात्मा के प्रेम में डूबने के लिए संसार तैयार नहीं है। वो जानता है कि मरते समय कितना मोह लगेगा, क्योंकि मैं मर रहा हूँ। जन्म लेते समय बच्चा रोता है, हंसता नहीं है और मलमूत्र से लिपटा होता है। और समझिए नौ महीने तो उस बेचारे को हो जाते हैं गर्भ में, शरीर में। आपको किसी कमरे में बंद कर दिया जाए, सारी खिड़कियां बंद की जाए, आपको घुटन होने लगती है। आप सोचिए, जब सांस नहीं आती है तो ऑक्सीजन की नली हॉस्पिटल में लगाई जाती है। माता के गर्भ में बच्चे को कहाँ से सांस आती है? लेकिन प्रकृति ने ऐसी रचना की है कि उसको श्वास भी मिल जाती है और वो बच्चा जिंदा रहता है। लेकिन जब गर्भ से बाहर आता है तो मलमूत्र से लिपटा होता है और उसको दाई साफ करती है। यदि हमको वो दृश्य दिखा दिया जाए कि हम भी उसी तरह से मलमूत्र में लिपटे हुए थे, माता के गर्भ में रह रहे थे, तो हो सकता है कि कुछ मनुष्य को विवेक आए कि नहीं, अब इस गर्भ में नहीं आना है। आप किसी को भी कहिए अरे भाई ध्यान करो, तो क्या कहेगा? अरे अभी बहुत ज़िंदगी पड़ी हुई है, कर लेंगे, बुढ़ापे में कर लेंगे, अभी तो संसार को देखने दो। संसार इस उम्र में कोई नहीं देख रहा है, वो तो लाखों करोड़ों बार बेचारा जीव देख चुका है, पशु पक्षियों में रह चुका है, कीड़े मकोड़ों में रह चुका है। जब विवेक होगा तब तो। इसलिए इस समय के प्रवचन में मैंने केवल आपको ये बताया, शरीर का स्थिर होना आवश्यक है। अचलत्वम सापेक्ष, अचल होना आवश्यक है। इसलिए दर्शन का सूत्र कहता है आसीना संभवात। ध्यान कौन कर सकता है? जिसका आसन स्थिर हो वही ध्यान कर सकता है। इसलिए पहली प्राथमिकता आपको देनी की होगी शरीर को स्थिर करने की। जैसे अभी समत्वासन बताया, पद्मासन में आप पीछे तक मत चढ़ाइए, जोर देने की कोई जरूरत नहीं है, आप आराम से रखिए। आप ऐसे भी कर सकते हैं, लेकिन ये इसमें इस तरह से आगे की तरफ झुकने का डर रहता है। ऐसा होता है, आराम से बैठिए, पीठ गर्दन सीधी कीजिए, धीरे धीरे अभ्यास कीजिए। नहीं तो सुखासन सबसे सरल है।
एक पैर पर दूसरा पैर चढ़ा लीजिए, लेकिन ऐसा मत कीजिएगा, ऐसा अकड़ वाली चितवनी में प्रक्रिया नहीं चलेगी। हाँ, योग की प्रक्रिया में ऐसा चल जाता है। किसी भी तरह बैठिए, पीठ, गर्दन, सिर सभी सीधे हों, हिले डुले नहीं। ऐसा अभ्यास कीजिए कि कुछ समय के बाद आपको लगे ही नहीं कि आपका शरीर यहाँ है। फिर आगे की गाड़ी चलेगी। तन की स्थिरता के बाद मन की स्थिरता होती है। रात्रि को नहीं, शाम को जो प्रवचन का कार्यक्रम होगा दो से चार बजे तक, चार से पाँच चितवनी कराई जाएगी और दो से चार में यही प्रवचन होगा। प्रतिदिन के कार्यक्रम में जिस सुंदर साथ को जो भी जिज्ञासा रहती है, शाम के प्रवचन के कार्यक्रम में कागज पर लिखकर अपने प्रश्न निसंकोच होकर पूछिए। इस शिविर में कोई भी संकोच न करे कि हम सबके बीच में पूछा जा रहा है। आप अपना नाम न लिखिए, लेकिन प्रश्न लिखकर भिजवा दीजिए, उन सबका समाधान हो जाएगा। जब इसके बाद का प्रवचन होगा उसमें इस पर प्रकाश डाला जाएगा कि मन की स्थिरता कैसी है। थोड़ा बहुत हमने अभी कर दिया है, लेकिन पहली प्राथमिकता दी है तन को स्थिर करने की। इसके साथ तन मन स्थिर होगा, जीव स्थिर होगा, फिर आत्मदृष्टि स्थिर हो जाएगी। राज्य के चरणों में आपके जीवन का लक्ष्य पूरा हो जाएगा। प्रणाम।